जन्पत प्रभारी मंत्री जैप्रतास सिंग्द्वारा नौ नियुक्त सहाइक अध्यापकों को नियुक्ति पत्र बित्रण किया गया राम नरेष त्रिपाठी सभागार में आयोजित कारिकरम में प्रभारी मंत्री ने जन्पत सुल्तानपुर को आवंटि छेसो एकशर्च सीटों के सापेग छेसो दो नौ नौ नियुक्त अध्यापकों को नियुक्ति प्रमार पत्र दिये उन्होंने सभी नव नियुकत अध्यापकों को सार दिये नवरात्र के पूर्व सभी को बढ़ाई दी और इमांदारी से अपने करतब्यों के निर्वहन करने की उम्मीद जताई तो यह विकास छेट पसगमा के मचेशा गाउं का प्रार्थमिक विद्याले जहां दो सिचकाओं के बीच किसी बात को लेकर हातापाई शुरू हो गई और गुसाई दोनों सिचकाओं ने बिद्याले परसर को जंग का अखाला बना डाला दोनों सिचकाओं एक दूसरे पर सब्द प्रहार ही नहीं हातापाई से भी नहीं चुकी दो प्रबुद्ध कही जाने वाली सिच्छकाओं के बीच बचाओं को लेकर काफी संख्या में ग्रामीरी कठा हुए एक महिला सिच्छक ने तो दूसरी सिच्छक को पिश्टल लगाने की बाद भी कह डाली स्कूल में हुई इसमार पीट की घटना को संख्यान में लेते हुए बीच से ने जाज के आदेज भी दिये हैं यहां से जिंदा नी जाए तो यहां द्धान रखना यहां कि अधर्वालों को ले लेकर घर्वाले तेरे तुझे यहां दस वे चोड़के जाते हैं और एक बज़े ले जाता है आप मुझे हाग की साथ तो बड़ तो मैं बिच गाओं का हूं तो इसे एक बज़े ले जाता है जनपत खीरी में भारत और नैपाल सीमया पर ये ससबी और पुलिस की सहियक्त टीम के हथे चड़ा तसकर पकड़े गए तसकर के पास से 20 ग्राम ब्राउन सूगर बरामद हुई जिसकी अंतर राष्टिय मार्केट में कीमत तकरीबन 9 लाख रुपए बताई जा रही है मामला जनपत के गैरी फंटा के थापा घाट धकिया गाओं के पिलर संख्या 741 बटा 5 का है तसकर विसाल गुपता थाना पलिया के बड़ा पतवारा गाओं का रहने वाला है अम्बेटकर नगर जनपत के प्रभारी मंत्री बिर्जेस पाठक द्वारा 9 नियुक्त सहायक अध्यापकों को नियुक्ती पत्र बित्रण किया गया कारिकरम के दोरान जन्पत के लिए कुल आवंटित 580 सीटों के सापे 550 उपस्थित नव नियुक्त अध्यापकों को नियुक्ती पत्र देते हुए प्रभारी मंत्री ने अध्यापकों को बधाई दी और उनके उजल भविस की काम नागी अमबेटकर नगर जन्पत में पुलिस अधिछक द्वारा माफियाओं के खिलाब चलाए गए अभियान के तहट गैंगेश्टर खान मुबारक द्वारा गयर कानूनी धंग से अबैदार जित की गई संपत की कुर्की की दूसरी बड़ी कारवाही हुई खान मुबारक के गाउं हर संभार थाना हस्वर इस्थि दूसरे आस्याने पर कुर्की की कारवाही करते हुए तकरीबन 30 लाख रुपे के सामानों को नायब तहसिलदार टांडा की उपस्थिती में जब्द किया गया